आईए मैं आप सबकी तरफ से एक बड़ा बुनियादी सवाल अपने सारे पैनलेश से पूछना चाहूँगा और वो ये कि ये RTI है क्या? RTI होता क्या है? और RTI की जरूरत हमारे समाज को क्यों पढ़े? शुरू करते हैं आप साथ गवर्मेंट के पास, सरकार के पास, या प्रशासन के पास, जो भी कागजात हैं, उन सभी कागजात पर आम आदमी का हक है Default position ये है कि हर एक इनसान को, जो उसके नाम से काम हो रहा है सरकार में, उसको पढ़ने का हक है, उसे जानने का हक है उसके copies अपने पास रखके, उसको लेकर शिकायत करने का हक है, या उसे लेकर मीडिया तक पहुचाने का हक है तो ये हक जो है, सरकार के पास हमारे नाम के कागजात है, हम को लगते हुए जो कागजात हैं, उसको पाने के लिए, जो एक कानून बनाया गया है उस कानून का नाम है सुचना का अधिकार या Right to Information एक ऐसा कानून जो हमें ये अधिकार देता है कि हम अपनी सरकार और सरकारी दफ्तरों में होने वाले तमाम काज और वो तमाम चीजें जो हमसे और हमारे समाज से जुड़ी हुई हैं उन्हें और उनकी ग्रोथ के बारे में जान सकें सवाल कर सकें